हेलो फ्रेंड्स, आज मैं भारत के महान किसान नेता स्वामी सहजानंद सरस्वती की चर्चा करने जा रहा हूँ, जिनके संघर्षों की बदौलत ही घृणित जमींदारी प्रथा का अंत हुआ था। स्वामी सहजानंद सरस्वती की पहचान एक महान किसान नेता की रही है, जिनके संघर्षपूर्ण आंदोलनों की बदौलत जमींदारी प्रथा जैसी शोषक व्यवस्था से किसानों को मुक्ति मिली थी। असल में स्वामी जी का किसान संघर्ष भारत की आज़ादी के संघर्ष का ही एक हिस्सा था। उनका मानना था कि देश को वास्तविक आज़ादी तब तक नहीं मिल सकती जब तक इस देश की श्रमशील जनता के हाथों में शासन की बागडोर न हो। वास्तव में उनकी आत्मा किसानों और मजदूरों के शोषण और उत्पीड़न को जड़ से खत्म करने के लिए तड़पती रहती थी। उनका दिल इन संघर्ष करने वाली जनता को स्वतंत्रता का स्वाद चखाने के लिए ही धड़कता था। तभी तो वह अपनी व्यक्तिगत मुक्ति की राह को त्याग कर किसानों और मजदूरों सहित तमाम संघर्षशील जनता को मुक्ति की राह दिखाने के लिए राजनीति के कंटक भरे रास्ते पर चल निकले थे। वरना वह तो नौवीं की पढ़ाई के दौरान ही सन्यासियों के जत्थे को देख संन्यास ग्रहण की इच्छा पाल, स्कूली पढ़ाई त्याग उस समय के प्रसिद्ध शिक्षा केंद्र बनारस पहुँच चुके थे। बनारस में संन्यास ग्रहण के बाद योग सीखने की ललक में योग्य गुरुओं की तलाश में बनारस छोड़ कई तीर्थ क्षेत्रों के भ्रमण में आई कठिनाइयों से वे और मज़बूत हुए तथा वहाँ से प्राप्त जीवनानुभवों से आगे की राह तैयार हुई। तब उनकी उम्र अठारह की हो चुकी थी। वास्तव में शास्त्रों में पढ़े वचन के अनुरूप आचरण का कोई जोगी उन्हें दिखा ही नहीं। संन्यास ग्रहण करने के बाद उनको नाम मिला था स्वामी सहजानंद। ज़ाहिर हो कि स्वामी सहजानंद के नाम से प्रसिद्ध होने के पूर्व उनका नाम नौरंग राय था। उत्तर प्रदेश के गाजीपुर ज़िले में एक छोटे से गाँव देवा में एक छोटे किसान बेनी राय के सबसे छोटे पुत्र थे नौरंग राय। अठारह में महाशिवरात्रि के दिन उनका जन्म हुआ था। नौरंग की पढ़ाई थोड़ी देर से शुरू हुई थी, लेकिन छह वर्षों की पढ़ाई तीन वर्ष में ही पूरी हो गई। तीक्ष्ण बुद्धि नौरंग को अब कुछ ही दिन शेष बच गए थे मैट्रिक की दहलीज पार करने में। छात्रवृत्ति ज़रूर मिलती नौरंग को, और वह विश्वविद्यालय का छात्र होता, कहीं वह भी लॉ की पढ़ाई कर वकील बना होता।
लेकिन बचपन से ही नौरंग का स्वभाव नौकरी पेशा का नहीं था। उसके स्वभाव को देख ही बचपन की उम्र में उसकी शादी की गई कि घर गृहस्थी में उलझेगा, जबकि उस समय तक नौरंग के दिमाग में घर बार छोड़ने की कोई धारणा नहीं थी। पत्नी का स्वर्गवास एकाध साल बाद ही हो गया और तब तक नौरंग का मन भी बदल चुका था। धीरे धीरे विरागी भावना बढ़ने लगी थी। दूसरी शादी की तैयारियाँ होता देख नौरंग जल्दी ही घर से भाग निकले थे और बनारस में संन्यास ग्रहण कर स्वामी सहजानंद बने थे। जब जोगी की तलाश में निराशा हाथ लगी और तब संस्कृत पढ़ने की प्रबल इच्छा जगी और बनारस में कठोर परिश्रम के बदौलत संस्कृत के विद्वान बने। योगी की तलाश तो अब खत्म हो चुकी थी, लेकिन योग में उनका विश्वास अभी भी कायम था। वह स्वभावतः जब तक किसी बात को खुद नहीं अनुभव कर लेते थे, तब तक हार नहीं मानते थे। 1911 में वह स्वामी अद्वैतानंद सरस्वती से दंड ग्रहण कर दंडी स्वामी सहजानंद सरस्वती बने। 1914 आते आते महायुद्ध छिड़ चुकी थी और स्वामी सहजानंद सरस्वती जैसा तीक्ष्ण बुद्धि व्यक्ति सिर्फ़ धर्म कर्म में कैसे बंधे रहता, सो युद्ध की खबरों में दिलचस्पी बढ़ी और धीरे धीरे अखबार पढ़ने की आदत बन गई। बनारस में रहने के दौरान उनकी परिचय स्वामी पूर्णानंद से बढ़ी और उनके ही आग्रह पर 1914 में वह भूमिहार ब्राह्मण महासभा की अधिवेशन में बलिया पहुँचे। वह अपनी किताब मेरा जीवन संघर्ष में इस बात की ज़िक्र करते हुए लिखते हैं कि असल में जमींदारों और राजा महाराजाओं वहाँ जमाव था और वह ठहरे स्वभावतः राजभक्त। पीछे मुझे पता चला कि भूमिहार ब्राह्मणों के नाम पर सभा खड़ी करके वे लोग अपना काम निकालते और समाज की ओर से राजभक्ति का विश्वास सरकार को सदा दिलाते थे। इस प्रकार पहली बार राजनीति की हवा ने मेरे अंतःस्थल में एक बार अनजाने में ज़बरदस्त ठोकर मारी। हालाँकि मैं उस समय इसे महसूस नहीं कर सका। बलिया में घटी घटनाओं और परिस्थितियों ने स्वामी सहजानंद सरस्वती को भूमिहार ब्राह्मण समाज से जोड़ दिया। लेकिन उन्नीस सौ उनतीस में उन्हीं के हाथों सभा का अंत भी हुआ। फिर लगभग दस वर्षों तक किसी दूसरे को सभा बनाने की हिम्मत नहीं हुई। जाति पाति के काम में पड़ने जैसी निराधार आक्षेपों का जवाब देते हुए मेरा जीवन संघर्ष में वह लिखते हैं, समष्टि रूप से समस्त समाज को ऊँचा उठाने को ही मैं समाज सेवा और सामाजिक कार्य मानता हूँ और यही मैंने शुरू में किया। इसलिए तो पीछे छोटे से समाज को छोड़ समस्त देश के काम में खींच गया या कूद पड़ा। किसी दिन तिलक की मृत्यु की खबर पर स्वामी जी पर प्रभाव पड़ा और धीरे धीरे शास्त्रों की जगह राजनीतिक खबरें लेने लगी और स्वामी जी का मन गुलामी की बेड़ियों को तोड़ने के लिए छटपटाने लगा।
पाँच दिसंबर 1920 को पटना में स्वामी जी की वार्तालाप गांधी जी से हुई और स्वामी जी राजनीति में कूद पड़े। पहली बार नागपुर कांग्रेस अधिवेशन में हिस्सा लिया और लौट कर बक्सर में तिलक स्वराज कोष आदि जैसे कार्यक्रम में कट्टर गांधीवादी की तरह जुड़ गए।
चरखे और।
इसी दौरान उन्हें ब्रह्मपुर के पशु मेले में गायों की बिक्री को कसाईयों के हाथ से रोकने को लेकर आंदोलन चलाया और एक दिलचस्प सीख मिली। वह मेरा जीवन संघर्ष में लिखते हैं, मेरी तो आँखों का पर्दा ही खुल गया। मैंने साफ़ देखा कि धर्म का प्रश्न किस तरह बाहरी और दिखावटी है। यह कितने धोखे की चीज़ है। मेरी कट्टर धार्मिक भावना को ठेस लगी और मैं तिलमिला गया। 2 जनवरी 1922 को पहली बार जेल यात्रा गाजीपुर में हुई और फिर बनारस भेजा गया और वहाँ से फैजाबाद, फिर लखनऊ। इस तरह 12 महीने जेल में गुजारने के बाद 1923 में वह बाहर आए और उस साल गाजीपुर में ही रहे। 1927 में लोक संग्रह नाम से एक साप्ताहिक समाचार पत्र की शुरुआत स्वामी जी के हाथों हुई। वही उस पत्र के संपादक और मैनेजर थे। पत्र समस्तीपुर से निकलना शुरू हुआ था। समस्तीपुर में पत्र के काम में बाधा आते देख वह प्रेस को लेकर पटना आ गए और पटना से ही लोक संग्रह छपने लगा। उन्नीस में ही बिहटा में श्री सीतारामाश्रम नामक आश्रम श्री सीताराम दास नाम के एक परमहंस स्वामी के बागीचे में स्थापित हुई और आश्रम के प्रबंध और संचालन हेतु अर्थ संग्रह का काम स्वामी जी के जिम्मे रहा। तभी से स्वामी जी का जुड़ाव सीताराम आश्रम से हो गया और वह आश्रम क्रांति का प्रतीक बन गया। स्वामी जी किताबें पढ़कर राजनीति नहीं सीखे थे, वह तो अनुभव से ही आगे बढ़ते गए। पच्चीस तीस वर्षों तक उनकी दुनिया तो पूरी धार्मिक और दार्शनिक थी, लेकिन बेशक वह भारत के महान किसान नेता के तौर पर उभरे और अभी तक के किसान आंदोलनों की चर्चा बिना सहजानंद सरस्वती के चर्चा की अधूरी ही रह जाती है। बेशक उनकी कद को कोई नहीं छू सका है। उन्नीस सौ सत्ताईस के अंत अंत तक पश्चिम पटना किसान सभा की स्थापना स्वामी सहजानंद सरस्वती के हाथ हुई। उन्नीस सौ उनतीस के नवंबर में बिहार प्रांतीय किसान सभा के अध्यक्ष रहे। 1936 में उनके प्रयासों से अखिल भारतीय किसान महासभा का गठन हुआ और वह लखनऊ में सम्मेलन का सभापतित्व किए और जनरल सेक्रेटरी का काम भी वह करते रहे। उनके जीवन के शेष भाग के बारे में अगले वीडियो में मैं चर्चा करूंगा और आप लोग वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। Thank.